साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण 360 डिग्री करंट अफेयर्स, यानी कि यहाँ पर आपको हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी, जिससे उससे संबंधित कोई अन्य प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलता है तो आप उसे बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए बिना समय गवाए हुए आज के सेशन की ओर चलते हैं और आपको बताते हैं कि आज के सेशन में क्या-क्या होने वाला है। आइए देखते हैं। तो टुडे सेशन की बात करें तो सबसे पहले यस्टरडे का रिवीजन कराया जाएगा, यानी कल हमने जो करंट अफेयर की है उसमें से रैंडमली तीन प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और आपको अपने आप को ये चेक करना है कि कल वाली करंट अफेयर आपको याद है या फिर नहीं याद है। उसके बाद में today Current affairs यानी आज की करंट अफेयर के बारे में आपको डिटेल में जानकारी दी जाएगी। उसके बाद में मध्य प्रदेश करंट अफेयर से बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में आपको डिटेल में जानकारी दी जाएगी। उसके बाद में रिसेंट एग्जाम्स क्वेश्चन, यानी कि अभी हाल ही में जितने भी एग्जाम हुए हैं उनके जो भी पेपर आउट हुए हैं, यानी कि जो आंसर की आउट हुई हैं उसमें किस तरह के प्रश्न आए हुए हैं, वो सारे प्रश्न जो है स्क्रीनशॉट के साथ में आपको कराए जाएंगे और उन प्रश्नों के बारे में डिटेल में आपको जानकारी दी जाएगी। उसके बाद static gk सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से static gk बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। हर एग्जाम में आपको static gk के प्रश्न देखने को मिलते हैं, तो static gk के महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व कराया जाएगा। उसके बाद में होमवर्क, डेली हम आपसे एक प्रश्न पूछते हैं जिसका जवाब जो लोग भी देते हैं उनका नाम वीडियो के अंत में स्क्रीनशॉट के साथ में दिखाया जाता है। और आज भी हम आपसे एक प्रश्न पूछेंगे जिसका जवाब देने पर कल वाली वीडियो में आपका नाम भी आएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आइए कल के प्रश्नों का रिवीजन कर लेते हैं। देखते हैं रिवीजन का पहला प्रश्न। टोक्यो पैरालंपिक में समापन समारोह में भारतीय दल का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? टेकचंद, अवनी लेखरा, मरियप्पन थंगावेलु या फिर मनप्रीत सिंह। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि अवनी लेखरा के द्वारा टोक्यो पैरालंपिक के समापन समारोह में भारतीय दल का नेतृत्व किया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। तेरहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? Xi Jinping, Narendra Modi, Cyril Ramaphosa या फिर जायर बोल्सोनारो। आंसर देख लें। सही आंसर है बी, यानी कि नरेंद्र मोदी जी के द्वारा तेरहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता की गई है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। आनंद कुमार को वंचित छात्रों को आईआईटी परीक्षा में सफल होने के लिए कोचिंग देने हेतु सम्मानित किया गया। आनंद कुमार किस कोचिंग के संस्थापक हैं? सुपर फिफ्टी, सुपर थर्टी, सुपर हंड्रेड या फिर टॉप टेन। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर बी, यानी कि सुपर थर्टी के संस्थापक हैं आनंद कुमार, जिन्हें अभी हाल ही में सम्मानित किया गया है। तो ये कल के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे जिनका हमने आज रिवीजन कर लिया। आइए शुरू करते हैं today Current affairs 9 सितंबर 2021 महत्वपूर्ण करंट अफेयर के प्रश्नों के बारे में डिटेल में जानकारी। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। डुगोंग, जिसे समुद्री गाय कहा जाता है, के लिए पहला सर्वेक्षण केंद्र कहां पर खोला गया है? केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक या फिर पुदुचेरी। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर बी, यानी कि तमिलनाडु में डुगोंग, जिसे समुद्री गाय कहा जाता है, इसके लिए एक पहला सर्वेक्षण केंद्र खोला गया है। यहाँ पर इसे सर्वेक्षण मतलब कि एक तरह से संरक्षित करके जो है रखा जाएगा इसे डुगोंग को। अब ये डुगोंग क्या होता है, आइए आपको पूरी जानकारी देते हैं। तो देखिए, तमिलनाडु सरकार ने घोषणा की है कि जल्द ही पाक की खाड़ी में 500 वर्ग किलोमीटर का डुगोंग संरक्षण रिजर्व स्थापित किया जाएगा। डगोंग, जिसे समुद्री गाय भी कहा जाता है, एक शाकाहारी स्तनपायी होता है। ये तीन मीटर तक लंबे हो सकते हैं और लगभग 300 किलोग्राम वजनी हो सकते हैं तथा लगभग पैंसठ से सत्तर साल तक जीवित रहते हैं। ये समुद्री घास खाते हैं, इन्हें सांस लेने के लिए सतह पर आना पड़ता है। तो एक प्र, एक प्रकार की यह एक मछली होती है जिसे समुद्री गाय कहा जाता है और ये क्या होता है, शाकाहारी होती है। जो समुद्रों में घास होती है उस घास को ये खाती है, ठीक है। और अगर इसे सांस लेना है तो सांस लेने के लिए इसे एक बार जो है सतह पर आना पड़ता है और वायुमंडल से इसे ऑक्सीजन लेनी पड़ती है, ठीक है। तो ये डगोंग को याद रखिएगा। इसके लिए संरक्षण केंद्र कहाँ पर खुल रहा है तो याद रखिएगा तमिलनाडु में डगोंग सर्वेक्षण जो संरक्षण केंद्र है उसकी स्थापना की जा रही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2021 कब लॉन्च किया जाएगा? 10 सितंबर, 9 सितंबर, 12 सितंबर या फिर इनमें से कोई नहीं। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर बी यानी कि 9 सितंबर यानी आज के दिन ही यहाँ पर स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2021 को लॉन्च किया जा रहा है। कुछ जानकारी आपको देते हैं तो देखिए, स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2021 स्वच्छ भारत मिशन चरणों के तहत 9 सितंबर 2021 को जल शक्ति मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया जा रहा है। तो याद रखिएगा, पूछा जा सकता है स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 जो कि ग्रामीण का है किस मंत्रालय का हिस्सा है, तो याद रखिएगा जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया जा रहा है, ठीक है। स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण का उद्देश्य देश में ओडीएफ यानी खुले में शौच मुक्त हस्तक्षेप और परिणामों की गतिवर्धन का समर्थन करना है, यानी कि खुले में शौच लोग नहीं जाएं इसके लिए जो है प्रयास करना जो है यहाँ पर कार्य है स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सर्वेक्षण के हिस्से के रूप में गांव, जिलों और राज्यों के प्रमुख मांगों का उपयोग करके रैंक किया जाएगा, यानी कि क्या-क्या कैसा प्रदर्शन रहा है उस प्रदर्शन को ध्यान में रखते हुए रैंक किया जाएगा प्रत्येक गांव को और प्रत्येक शहर को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है, अफगानिस्तान में तालिबान की ओर से कार्यवाहक प्रधानमंत्री कौन होंगे? जैसा कि आपको पता है अफगानिस्तान पर अब तालिबान का कब्जा हो गया है, तो यहाँ पर उन्होंने अपनी सरकार भी बना ली है, तो एक कार्यवाहक प्रधानमंत्री यहाँ पर नियुक्त किया गया है। मुल्ला उमर, हिबतुल्लाह, मुल्ला हसन या फिर सिराजुद्दीन हक्कानी। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि मुल्ला हसन को यहाँ पर अफगानिस्तान का कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनाया गया है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो देखिए, तालिबान समूह ने अफगानिस्तान में अपनी कार्यवाहक सरकार की घोषणा कर दी है। सभी पुरुष अंतरिम कैबिनेट की अध्यक्षता मुल्ला हसन अखुंद कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में करेंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा मुल्ला हसन अखुंद जो है वो वर्तमान में तालिबान के कार्यवाहक जो है प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लेंगे। एकांतप्रिय तालिबान प्रमुख हिबतुल्लाह सरकार के सर्वोच्च नेता होंगे और हक्कानी नेटवर्क के प्रमुख सिराजुद्दीन हक्कानी को गृह मंत्री का पोर्टफोलियो दिया गया है। तो ये तालिबान से तालिबान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी और तालिबान ने अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया है और वहाँ की जो है सरकार भी यहाँ पर तालिबानियों के द्वारा बना दी गई है, ठीक है। तो बस आपको उनके प्रधानमंत्री का नाम याद रखना है, मुल्ला हसन यहाँ पर प्रधानमंत्री का कार्यभार संभालेंगे। आगे बढ़ते हैं।
अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया गया है? 7 सितंबर, 5 सितंबर, 8 सितंबर या फिर 9 सितंबर? आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया गया है। कुछ जानकारी आपको देते हैं और थीम के बारे में बताते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस हर साल 8 सितंबर को मनाया जाता है। इस दिन का उद्देश्य व्यक्तियों, समुदाय और समाज के लिए साक्षरता के महत्व, अधिक साक्षर समाजों के लिए गहन प्रयासों की आवश्यकता को जारी रखना है। ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पर साक्षर हो सकें, लिटरेसी जो दर है उसको बढ़ाया जा सके, इसके लिए गहन प्रयासों की आवश्यकता को यहाँ पर प्रयास करना जो है प्रमुख उद्देश्य रहता है अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस का। ठीक है, यह पहली बार कब मनाया गया था? तो उन्नीस सौ सड़सठ में इसे पहली बार मनाया गया था। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस 2021 का विषय क्या है? तो literacy for a human centred recovery narrowing the digital divide जो है ये इस वर्ष की थीम है, वर्ष 2021 की साक्षरता दिवस की। तो आपको ये याद रखना है, साक्षरता दिवस प्रतिवर्ष 8 सितंबर को मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। भारत के पहले कार्यात्मक स्मॉग टावर का उद्घाटन कहां पर किया गया है? नोएडा, गाजियाबाद, अमृतसर या फिर आनंद विहार? आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है डी, यानी कि दिल्ली के आनंद विहार में भारत के पहले कार्यात्मक स्मॉग टावर का उद्घाटन किया गया है। देखिए क्या है ये स्मॉग टावर। तो पर्यावरण, वन और जलवायु पर्यटन मंत्री भूपेंद्र यादव ने 7 सितंबर 2021 को दिल्ली के आनंद विहार में देश का पहला क्रियाशील स्मॉग टावर देश को समर्पित किया है। स्मॉग टावर एक ऐसी संरचना है जिसे आसपास के क्षेत्रों में प्रदूषण कणों को कम करने के लिए बड़े पैमाने पर वायु शोधक के रूप में डिजाइन किया गया है। टाटा कंपनी द्वारा निर्मित इस टावर की क्षमता 1000 घन मीटर प्रति सेकंड है, यानी कि जितना भी वायुमंडल में प्रदूषण होगा उसका 1000 घन प्रति मीटर सेकंड की दर से जो है ये स्मॉग टावर सोख लेगा। दिल्ली के आनंद विहार में इसको लगाया गया है और आपको पता ही है दिल्ली जो है प्रदूषण के मामले में सर्वश्रेष्ठ रहा है, यानी पहले नंबर पर रहता है दिल्ली, तो इसीलिए यहाँ पर स्मॉग टावर का निर्माण किया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ से हम शुरू कर रहे हैं 9 सितंबर 2021 मध्य प्रदेश करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्न। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। हाल ही में प्रदेश के किस जिले में खूनी गोटमार मेला का आयोजन किया गया है? ग्वालियर, छिंदवाड़ा, झाबुआ या फिर अलीराजपुर? आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि छिंदवाड़ा में खूनी गोटमार मेले का आयोजन किया गया है। अब ये मेला कैसे लगता है, क्यों लगता है, आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं। तो देखिए, गोटमार मेले का आयोजन महाराष्ट्र की सीमा से सटे मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में किया जाता है। इसका आयोजन हर वर्ष भादो मास में आयोजित होने वाले पोला त्यौहार के दूसरे दिन किया जाता है। इस क्षेत्र में मराठी भाषा बोलने वालों की बहुलता है। मराठी में गोटमार का अर्थ होता है पत्थर मारना। इस मेले में एक लोग जो है वो एक दूसरे पर पत्थर फेंकते हैं। अर्थ के अनुसार पंडराना और सांवरा गांव के लोग सूर्योदय के समय इकट्ठे होते हैं और सूर्यास्त तक पत्थर मार मार के एक दूसरे का लहू बहाते हैं। ठीक है, तो गोटमार मेला जो है किस लिए प्रसिद्ध है? तो पत्थर के लिए प्रसिद्ध है, यानी पत्थरों से जो है एक दूसरे को मारा जाता है और छिंदवाड़ा में जो है यह मेला लगता है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं।
हाल ही में मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री के द्वारा मध्य प्रदेश के विश्वविद्यालयों में कुलपति के नाम को बदल करके क्या रखे जाने की मांग की गई है? कुलगुरु, कुलदेव, विद्यापति या फिर विद्यादेव। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि कुलगुरु रखा जाएगा कुलपति का नाम यहाँ पर बदल करके। ठीक है, तो चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो देखिए, हाल ही में मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री मोहन यादव ने प्रदेश के विश्वविद्यालयों में कुलपति के नाम को परिवर्तित करके कुलगुरु रखने की मांग की है। सरकार इस विषय पर विचार विमर्श कर रही है। मोहन यादव का कहना है कि पहले जिला कलेक्टर का हिंदी नाम जिलाधीश हुआ करता था, जिसे बाद में बदला गया क्योंकि जिलाधीश में किसी राजा के होने की प्रेरणा मिलती थी। इसी तरह कुल कुलपति जो शब्द है उस शब्द को बदल करके कुलगुरु कर देना चाहिए, क्योंकि कुलगुरु से क्या होता है कि अपनेपन का एहसास होता है। यह मानना है यहाँ पर उच्च शिक्षा मंत्री मोहन यादव जी का। तो आपको ये भी यहाँ पर एक प्रश्न क्लियर हो गया कि मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री कौन है, तो मोहन यादव जो है वो मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री हैं और कुलपति का नाम बदल करके कुलगुरु करने की सिफारिश इनके द्वारा की गई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ से हम शुरू कर रहे हैं static gk की सुपरस्तम क्लास है। महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपकी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है। आइए देखते हैं पहला प्रश्न, कौन सी नदी डेल्टा ना बना करके एस्चुरी का निर्माण करती है? नर्मदा, ताप्ती, कावेरी या फिर ए और बी दोनों। आंसर की बात करें, सही आंसर डी, यानी कि ए और बी दोनों। तो नर्मदा और ताप्तियाँ ताप्ती दो ऐसी नदियां हैं जो डेल्टा ना बना करके एस्चुरी का निर्माण करती हैं। दोनों नदियां समांतर बहते हुए अरब सागर में जाकर के गिर जाती हैं और आपको नर्मदा और ताप्ती के बारे में पता होगा। ठीक है, तो ये सतपुड़ा के पर्वत से समांतर बहती हुई निकलती हैं और अरब सागर में जाकर के ये गिर जाती हैं। ये दोनों नदियाँ डेल्टा ना बनाते हुए एस्चुरी का निर्माण करती हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। द इग्नाइट माइंड किसकी पुस्तक का नाम है? महात्मा गांधी, एपीजे अब्दुल कलाम, दयानंद सरस्वती या फिर स्वामी विवेकानंद। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर बी, यानी कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की पुस्तक का नाम है द इग्नाइट माइंड। आइए इनकी और पुस्तकें देख लेते हैं जो बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं। तो the ignite mind, India vision 2020, wings of fire आदि पुस्तकें जो है वो प्रसिद्ध वैज्ञानिक डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की जो है महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं। ये सारी पुस्तकें आपको याद रखना क्योंकि परीक्षाओं में बार बार पूछी जाती रही हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। तो चित्रकला का स्वर्ण काल किस मुगल सम्राट के काल को कहा जाता है? अकबर, शाहजहां, जहांगीर या फिर हुमायूं। आंसर देखिए, सही आंसर सी, यानी कि जहांगीर के काल कार्यकाल को चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। ठीक है, देखिए जहांगीर के शासनकाल को चित्रकला का स्वर्णयुग कहा जाता है और स्थापत्य कला का स्वर्णयुग किसे कहा जाता है? तो शाहजहां के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्णयुग कहा जाता है। स्थापत्य कला का अर्थ क्या है कि यहाँ पर बिल्डिंगों का बहुत ज़्यादा निर्माण हुआ था, इमारतों का बहुत ज़्यादा निर्माण हुआ था। वो किसके शासनकाल में? तो वो यहाँ पर शाहजहां के शासनकाल में हुआ था। और चित्रकला जो है वो चित्रकारी किसके शासनकाल में अपने सर्वोच्च स्तर पर पहुँची थी? तो जहांगीर के शासनकाल में चित्रकारी जो है वो सर्वोच्च स्तर पर पहुँची थी। आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ से हम शुरू कर रहे हैं rrb ntpc 2021, UP triple S C PT 2021, ssc cgl 2021 में आए हुए प्रश्न सीधे स्क्रीनशॉट के साथ में पेपर से हम आपके लिए लेकर के आ रहे हैं। देखिए पहला प्रश्न rrb ntpc 4 फरवरी 2021 सुबह वाली शिफ्ट में पूछा गया था। गोल गुंबज किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश या फिर कर्नाटक? सही आंसर है कर्नाटक। कर्नाटक में भी पूछते हैं कहाँ पर, तो कर्नाटक के बीजापुर नामक स्थान पर गोल गुंबज जो है स्थित है, आपको याद रखना है। कई बार यह प्रश्न भी एग्जाम्स में पूछा गया है। गोल गुंबज बीजापुर कर्नाटक। आगे बढ़ते हैं तो अगला प्रश्न, चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी तरह से समान है और एक जो है वो असंगत है। असंगत का यहाँ पर आपको चयन करना है। कावेरी, कृष्णा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी। तो बताइए इसमें असंगत क्या है? तो सही आंसर है ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र असंगत है, क्यों? क्योंकि कावेरी, कृष्णा और गोदावरी ये तीनों नदियां साउथ की नदियां हैं, दक्षिण भारत की नदियां हैं। दक्षिण भारत में प्रारंभ होकर के दक्षिण भारत में ही समाप्त हो जाती हैं, जबकि ब्रह्मपुत्र नदी जो है ये उत्तर भारत से होती हुई आती है, हिमालयी नदियाँ हैं। कौन सी? ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र की बात करते हैं तो ब्रह्मपुत्र पर आपको पता है सबसे बड़ा नदी द्वीप, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप जो है माजुली, वो आपका ब्रह्मपुत्र पर स्थित है। सबसे छोटा नदी द्वीप उमानंद, वो भी आपका ब्रह्मपुत्र नदी पर ही स्थित है। और ये दोनों द्वीप कहाँ पर है? तो असम राज्य में जो है ये दोनों द्वीप स्थित हैं और ब्रह्मपुत्र नदी बंगाल की खाड़ी में आकर के समाप्त हो जाती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रसिद्ध कविता खूब लड़ी मर्दानी के रचनाकार कौन है? श्री अरविंद, एम के गांधी, सरोजनी नायडू, सुभद्रा कुमारी चौहान। आइए आंसर देखते हैं। एक मिनट, सही आंसर इसका सुभद्रा कुमारी चौहान है। सुभद्रा कुमारी चौहान खूब लड़ी मर्दानी की जो है कविता के रचनाकार हैं और सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा हमेशा वीर रस की कविताएं लिखी गई हैं। स्वतंत्रता आंदोलन के समय इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण रोल यहाँ पर प्ले किया था, जो क्रांतिकारी हैं उनमें जो है क्रांति की भावना पैदा करने के लिए। तो सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा लिखित है खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत के पहले स्वदेश निर्मित विमान वाहक पोत, जिसे एयरक्राफ्ट कैरियर कहा जाता है, का नाम क्या है? जो पहला एयरक्राफ्ट कैरियर था भारत का, वो कौन सा था? INS Vijay, INS Shakti, INS Garuda या फिर आईएनएस विक्रांत। सही आंसर है आईएनएस विक्रांत। देखिए आईएनएस विक्रांत के बारे में आपको बता दें तो 1971 में जब भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था, भारत ने जो है पूर्वी पाकिस्तान यानी कि बांग्लादेश को यहाँ पर आज़ाद कराने का प्रयास किया था, तो उस समय आईएनएस विक्रांत ने बहुत महत्वपूर्ण रोल यहाँ पर प्ले किया था। और इस आईएनएस विक्रांत को डुबाने के लिए जो है यहाँ पर आईएनएस गाजी नाम से एक पनडुब्बी को पाकिस्तान के द्वारा भेजा गया था, जिसे नेस्ता नाबूद हमारे भारत के नेवी के जवानों के द्वारा कर दिया गया था। आईएनएस विक्रांत जो है बहुत बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर है। देखिए एयरक्राफ्ट कैरियर क्या होता है, जैसे कि हमारे लड़ाकू विमान होते हैं, जो लड़ाकू विमान होते हैं वो बहुत दूर तक जो है अपनी उड़ान नहीं भर सकते हैं। ठीक है, छो मतलब कम स्थान की कम दूरी तक के लिए ये प्रयोग में लाए जाते हैं। जैसे अपना राफेल आया था, तो राफेल फ्रांस से अगर भारत तक आया तो इसको दो बार रुकना पड़ा था फ्रांस से भारत तक में। तो लड़ाकू विमानों की जो है चलने की क्षमता बहुत कम होती है। ठीक है ना, तो लड़ाकू विमान कम चल सकते हैं, इसलिए उनको मतलब स्टॉपेज की आवश्यकता होती है, इसलिए एयरक्राफ्ट कैरियर बनाए जाते हैं। अब एयरक्राफ्ट कैरियर क्या होते हैं, तो बड़े बड़े जहाज़ होते हैं, पानी के जहाज़ होते हैं, जहाँ पर जो है जिसके ऊपर हवाई जहाज़ हो सकता है या फिर जो लड़ाकू विमान होते हैं वो वहाँ पर उतर सकते हैं। तो ऐसा ही पहला एयरक्राफ्ट कैरियर बनाया गया था भारत के द्वारा, वो था आईएनएस विक्रांत। ठीक है, उन्नीस भारत पाकिस्तान के युद्ध में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी आईएनएस विक्रांत ने। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ से हम शुरू कर रहे हैं कल के प्रश्न का उत्तर। कल के प्रश्न के उत्तर की बात करते हैं तो कल हमने आपसे पूछा था कि यहाँ पर किस के, जो कौन सा ऐसा देश है जिसमें एक स्टेडियम का नाम भारत उसके प्रधानमंत्री के नाम पर रखा गया है। तो भारत एक ऐसा देश है जिसमें जो है भारत के प्रधानमंत्री के नाम पर एक स्टेडियम का नाम रखा गया है और उसका सही आंसर है अहमदाबाद के जो मोटेरा स्टेडियम था उसका नाम बदल करके नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया है। तो भारत में नरेंद्र मोदी स्टेडियम स्थित है, विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट का स्टेडियम है। आइए देखते हैं किस किसने यहाँ पर सही जानकारी दी है। तो क्यूट माही का कहना है सर एस टी मतलब कि कल वाले प्रश्न की बात यहाँ पर कर रहे हैं तो थोड़ा मिसप्रिंट हो गया था टाइपिंग में। तो जो एस टी के हैं वो हर्ष हैं, हर्ष चौहान है, और जो एस सी के हैं वो विजय सांपला हैं, तो उसको करेक्शन आप कर लीजिएगा। ठीक है, उसके बाद पंकज अंजन पीसीएस एस्पिरेंट ने भी यही बात कही है। उसके बाद पुरुषोत्तम परवान ने सही आंसर दिया है, भारत उन्होंने बताया है। सेवक वर्मा ने भारत बताया है, धर्मेंद्र सूर्या ने भारत बताया है। Dharmendra Surya sir MP police के लिए एमपी जीके की वीडियो बना दीजिए। ठीक है, हम बहुत जल्दी आपके लिए एमपी जीके की प्रैक्टिस सेट लेकर के आने वाले हैं mp police के लिए। उसके बाद धर्मेंद्र सूर्या ने बहुत सही जानकारी दी है कल के प्रश्न के बारे में। आरती लोधी ने भी बिल्कुल सही बताया है, धर्मेंद्र दामोर ने भी बिल्कुल सही बताया और काफ़ी अच्छी इन्होंने जानकारी भी दी है। इन्होंने बताया सबसे पहले जो है ऑस्ट्रेलिया का मेलबोर्न सबसे बड़ा स्टेडियम हुआ करता था, लेकिन अब जो है भारत का नरेंद्र मोदी स्टेडियम विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम हो गया है। उसके बाद शिल्पा वानखेड़े ने भी बिल्कुल सही जानकारी दी है, सुनील कुशवाहा ने बिल्कुल सही बताया है, एस के बुंदेला ने बिल्कुल सही बताया, राहुल मालवीय ने बिल्कुल सही बताया है, सचिन पाराशर ने बिल्कुल सही बताया है, अवंतिका शुक्ला ने बिल्कुल सही बताया है, ज्योति मांझी ने बिल्कुल सही जानकारी दी है। उसके बाद में कुसुम कुंवर ने भी बिल्कुल सही जानकारी दी है। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का कमेंट बॉक्स में कमेंट कर, करने के लिए। ऐसे ही कमेंट करते रहिए। आइए देखते हैं आज का प्रश्न क्या है जिसे आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। देखिए तो आज का प्रश्न है, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसके द्वारा दी गई थी? कहाँ के राजा के द्वारा राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी गई थी? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।